तो जैसे कि देख सकते हैं कि Redmi Note 11 Pro Plus 5G device के लिए एक नया अपडेट Android 12 का रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इस अपडेट में कौन कौन से नए फीचर देखने को मिलते हैं, आप लोग अपने डिवाइस में इस अपडेट को कैसे कर पाएंगे। अगर आप लोग Redmi Note 11 Pro Plus 5G device को यूज करते हैं तो पूरा वीडियो को देखेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं इस नए अपडेट का मी ऑरिजिन देखने को मिलता है 13.0.2.0 MI देखने को मिलता है, यानी कि ग्लोबल में रिलीज़ किया गया। जैसे कि देख सकते हैं अगर हम लोग इस अपडेट के साइज की बात करें तो अपडेट का साइज 3.1 GB देखने को मिलता है। अगर हम लोग इस अपडेट के चेंजलॉग की बात करें, आप लोगों को ऑफिशियली Android 12 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ आपकी डिवाइस में जुलाई 2022 का नया सिक्योरिटी पैच लेवल आपके Redmi Note 11 Pro Plus 5G device के लिए ऐड कर दिया गया है। अगर हम लोग बात करें कि आपके Redmi Note 11 Pro Plus 5G device के लिए इंडिया में Android 12 update कब तक देखने को मिलेगा, कब तक रिलीज़ किया जाएगा, तो हो सकता है कि आप लोगों को इसी महीने के आखिरी तक आपके Redmi Note 11 Pro Plus 5G device के लिए इंडिया में Android 12 का अपडेट रिलीज कर दिया जाए, जहां पर आप लोगों को नया सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिलेगा, कुछ नए फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। सो गाइस अगर आप लोग Redmi Note 11 Pro Plus 5G device को यूज करते हैं और जैसे इंडिया में अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो जाता है, अपडेट का सबसे पहले इन्फॉर्मेशन साथ में सबसे पहले अपडेट करने के लिए अपडेट का OTA link पाने के लिए हमारे Telegram channel technical Shivam ji को ज्वाइन करना मत भूलिए। उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, अगर वह लिंक ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर टेक्निकल शिवम जी सर्च करके ज्वाइन कर लेना है। सो गाइस यही था इस वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।